हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं class8 की आपकी हिंदी की वर्कशीट नंबर सेकंड है। डेट है इस वर्कशीट की 08 april 2021। आज की जो वर्कशीट है उसमें हम आपका चैप्टर लाख की चूड़ियाँ इसे आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। लास्ट की वर्कशीट में जैसा कि हमने पढ़ा था कि बदलू गांव में लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम करता है और जो लेखक होते हैं उनको सुंदर सुंदर लाख की गोलियाँ कंचे के समान होती हैं वो बना कर देते हैं। ठीक है, बदलू नीम के पेड़ के नीचे बैठकर अपना काम करता था और भट्टी में लाख पिघलाया करता था और लकड़ी की चौखट पर लाख के मुलायम होने पर उसे सलाख यानी बिल्कुल पतली पतली सलाई की तरह करके चूड़ी का आकार देता था। बाद में वो उसे रंग करता था, ठीक है, रंग बिरंगे कलर्स देता था। अब आगे देखते हैं कि क्या होता है। तो बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए यानी छोटी सी जो खटिया होती है उस पर बैठ कर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में उसका हुक्का रखा रहता था जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गांव में मेरा दोपहर का समय, मेरा यानी कि जो लेखक है उनके बारे में बताया गया है कि लेखक का जो दोपहर का समय था अधिकतर बदलू के पास, जो कि लाख की चूड़ियाँ बनाता था, उसके पास बीतता। वह मुझे लला कहकर आ, कहा करता और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। तो लेखक को बदलू को चूड़ियाँ बनाते देखकर बहुत अच्छा लगता था। लगभग रोज़ ही वह चार छः जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन ना होकर किसी नववधू यानी जिसकी नई नई शादी हुई हो ऐसी आ, मतलब औरत की कलाई हो, तो वो इस तरह से उसको देखता था। इससे पता चलता है कि जो बदलू है उसको अपने प्यार, अपने काम से कितना ज़्यादा प्यार था। ठीक है, वो हर रोज़ सेट बनाया करता था और सेट को बनाने के बाद उसको देखा करता था। बदलू मनिहार था। मनिहार का मतलब होता है बच्चों जो काम ऐसे पुश्तों से चला आ रहा हो, ठीक है, चूड़ी बेचने वाला। चूड़ी बनाना उसका पृथक पेशा था। ठीक है, उसके दादा दादा यानी कि उसके जो पूर्वज थे वो भी यही काम करते थे। मनिहार था, चूड़ी बनाने वाला था और उसके जो पूर्वज थे वो भी यही काम करते थे। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी, यानी उसे बहुत से लोग खरीदा करते थे। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती ही थी। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। तो बदलू इतनी सुंदर चूड़ियाँ बनाता था कि गांव की सारी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ ही पहनती थी। इसके अलावा गांव के आसपास की जो स्त्रियाँ थी वो भी उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ ही पहनती थी। ठीक है, उसके बाद है, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से बेचता ना था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था। वस्तु विनिमय का आ, मतलब होता है बच्चों जब हम वस्तु देकर वस्तु लेते देते हैं, ठीक है, जैसे गेहूं देकर चावल खरीद लेना, चावल देकर कुछ और खरीद लेना, तो इसे वस्तु विनिमय कहते हैं। तो उसी तरह जो बदलू था वो चूड़ियाँ देकर कोई और चीज़ ले लिया करता था।
और लोग अनाज के बदले उसे चूड़ियाँ ले जाते। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था, मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी ब्याह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ लेता था, ठीक है, आ, मतलब जिद पकड़ जाते थे वो, थोड़ा सा ऐसे गुस्सा हो जाते थे। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था, यानी सारी कमी को वो पूरा कर लेते थे उस टाइम पे। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था, यानी कि गुस्सा हो गया था, और उसके बाद उसको मनाने में लोहे लग गए। तो राइटर बताते हैं कि पूरे टाइम तो वो चाहे चूड़ियाँ फ्री में दे दे, लेकिन शादी के टाइम पे वो सारी कसर निकाल लिया करते थे। एक बार लेखक के घर पे ऐसा इंसिडेंट होता भी है, वो थोड़ा सा नाराज़ हो जाते हैं और बदलू को मनाने में सभी लोग लग जाते हैं, ठीक है, लोहे लग गए थे, यानी बहुत मुश्किल हो गई थी। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता है कि उसके लिए उसके उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो रुपए जो मिलते सो अलग। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुट उठता, यानी कि गुस्सा हो जाता और कभी-कभी तो दो चार बातें भी सुना देता, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी स्टोरी। उसके बाद है आपके लिए कुछ शब्द दिए गए हैं बच्चों, जैसे मचिया है बैठने के उपयोग में आने वाली सुतली, यानी कि बुनी हुई जो छोटी सी चौखट खाट होती है। मनिहार का मतलब होता है चूड़ियाँ बेचने वाला। पृथक का मतलब होता है पूर्वजों का, ठीक है, जो पूर्वज काम कर रहे हों। पुश्तैनी। वस्तु विनिमय, जब हम रुपए पैसे से ना देकर एक वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु खरीदते हैं, ठीक है। कसर का मतलब होता है घाटा पूरा करना, ओके। उसके बाद आपका क्वेश्चन आंसर दिया गया है बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन है, सोचकर लिखिए कि आप अपने मित्र या भाई बहन से किस प्रकार वस्तु विनिमय करते हैं। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का, कि मैं अक्सर अपने मित्र को अपने खिलौने या किताबें देकर उससे चॉकलेट ले लेती हूँ, ठीक है। इस तरह आप भी अपना कोई एग्जाम्पल लिख सकते हो। क्वेश्चन सेकंड है कि बदलू गांव की स्त्रियों के हाथ में कांच की चूड़ियाँ पहने देखकर गुस्सा क्यों होता था। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे बच्चों, आंसर नंबर सेकंड, कि सभी को कांच की चूड़ियाँ भाने लगी थी, उसके व्यवसाय की यह दुर्दशा बदलू को अंदर ही अंदर कचोटती थी, यानी उसको बुरा लगता था, परंतु वह अपनी इस वेदना को वह किसी को प्रकट नहीं करता था। इस कारण बदलू कांच की चूड़ियों से नफरत करता था, क्योंकि वो चूड़ियों को बहुत ज़्यादा मेहनत से बनाया करता था, ठीक है। तो जब भी वो किसी के हाथ में कांच की चूड़ियाँ देखता था तो उसे बहुत ज़्यादा बुरा लगता था, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका कि कहानी में आई किन परिस्थितियों से पता चलता है कि बदलू को अपने काम से बहुत प्यार था। क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसका आंसर आप लिखेंगे यहाँ से कि बदलू रोज चार से पाँच या पाँच से छः लाख जोड़े लाख की चूड़ियों को बना लेता था और उन्हें बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण यानी कुछ देर के लिए चुपचाप देखता रहता था, जैसे किसी नववधू की कलाई हो। इससे पता चलता है कि उसे अपने काम से बहुत प्यार था, ठीक है। तो वो हर रोज़ सेट बनाया करता था और उसको कुछ देर के लिए निहारता रहता था, तो इससे पता चलता है कि उसे अपने काम से बहुत ज़्यादा प्यार था। क्वेश्चन नंबर फोर है बच्चों, कहानी में मुहावरे का प्रयोग हुआ है, जैसे लोहे लगाना यानी कि बहुत मेहनत करना। गद्यांश में आए अन्य मुहावरों को खोजकर उनके अर्थ भी लिखिए। तो आप लिख सकते हैं, जैसे फर्स्ट है कसर निकालना, इसका अर्थ हो जाएगा कमी पूरी करना। अंदर ही अंदर कुट जाना, इसका मतलब होता है गुस्सा होना, अंदर ही अंदर गुस्सा होना। दो चार सुना देना, इसका मतलब होता है आपका कड़वी बातें बोलना, ठीक है, ये इसका अर्थ हो जाएगा आपका कड़वी बातें बोलना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव और लास्ट क्वेश्चन है आपका कि आप छुट्टियों में जिनके घर जाते हैं उनके घर की दिनचर्या आपके घर से अलग कैसी होती है, लिखिए। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं, इसके अलावा आप यहाँ से भी लिख सकते हैं कि मुझे छुट्टियों में अपनी बुआ के घर जाना बहुत अच्छा लगता है, या नानी के, चाचा के, जिसके भी घर जाना आपको अच्छा लगता हो, वहाँ की दिनचर्या हमारे घर से बिल्कुल अलग होती है, क्योंकि वहाँ पर रोज़ सुबह उठकर हमें बागानों में जाने को मिलता है, हरे भरे पेड़ देखने के लिए मिलते हैं तथा कई सारे ऐसे काम करने के लिए मिलते हैं जो कि हम अपने घर यानी कि शहरों में रहकर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.